देखिए, मुझे ऐसा लगता है इस बात में किसी को ऐतराज भी नहीं होना चाहिए कि हर पार्टी चाहती है कि हम अपने दम, अपने बहुमत के साथ शासन में आए। गठबंधन प्रथम स्वीकार्यता की चीज कभी नहीं रही। पहली पसंद सबको यही, सबकी यही होती है कि हम ही आए। जब हम नहीं आ पाए तो गठबंधन की खोज होती है। इसलिए उसमें मैं इस बहस में नहीं पड़ना चाहता आज कि तेजस्वी की पार्टी ये चाहेगी या नीतीश कुमार की पार्टी या बीजेपी, सबको हक है पाने ये सोचने का कि हमारी सरकार बने अकेले दम, नहीं बनेगी तो गठबंधन ढूंढा जाएगा। आखिर ये गठबंधन की ही लीला है कि दशकों से नीतीश बाबू के माथे पर रोली चंदन लग रहा है, हाथ चाहे लालू जी का हो और चाहे वाजपेयी जी का रहा हो, मोदी जी का रहा हो, माथा नीतीश कुमार का ही रहा ना। ये गठबंधन की लीला है। सरकार चाहिए तो लगाइए तिलक। जब अग्निवीर की योजना आई तो बिहार में भी हिंसा हुई, ट्रेनें भी जलाई गई, नौजवान उत्तेजित थे। उसी में बीजेपी के कोटे से दो मंत्रियों के घर पे भी पथराव हो गया। उस वक्त बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष जायसवाल ने कहा कि नीतीश की पुलिस ने हमारे मंत्रियों की सुरक्षा नहीं की। एक टकराव वहां से भी शुरू हुआ और वो टकराव इतना बढ़ गया कि आज बताइए जाने कितने मंत्री अग्निवीर बन गए बिहार में। गठबंधन में छोटी छोटी चीजों का ध्यान रखना ही पड़ता है। मैं ये नहीं समझ पा रहा कि अगर आपको नीतीश कुमार के साथ रिश्ता बना के चलना चाहते थे आप, और आपको लगता था कि नहीं नीतीश कुमार की जरूरत है, तो ये बोलने की जरूरत बिहार की जमीन पर क्या थी कि सारे क्षेत्रीय दल खत्म हो जाएंगे, केवल हम बचेंगे? ऐसा बोल के तो रिश्ता कैसे चलेगा? कोई भी डर जाएगा, सहम जाएगा। वही स्थिति बनी। भारतीय जनता पार्टी को अगर एक दौर था, पुराने लोग जानते होंगे, रामविलास जी कहा करते थे, चिराग के पिताजी, कि हम दही में पड़ने वाले, दूध में पड़ने वाले वो जामन है जिससे दही जमता है। फजील अहमद,
जी जी।
अब मैं कहता हूं वो जामन अब है नीतीश बाबू। दूध किसी के पास हो, दही चाहिए तो जामन चाहिए।
जामन चाहिए तो ठीक है। इसलिए 45 का मसला नहीं कि उनके पास सीट 45 आई कि 43 आई। उत्तर प्रदेश में चार बार मायावती जी चीफ मिनिस्टर हुई, उसमें एक बार अपनी मेजॉरिटी से हुई और तीन बार नीतीश बाबू वाले फार्मूले से हुई। गलत तो नहीं कहा मैंने? राजनीति है, व्यवस्थाएँ भी कई बार रास्ते लग करा देती हैं और हर बार राजनीतिक व्यवस्थाओं ने नीतीश कुमार का रास्ते लग कराया। नीतीश कुमार 24 में राष्ट्रीय राजनीति में अपनी कोई भूमिका तय करेंगे नहीं करेंगे, ये सब भविष्य के प्रश्न हैं। लेकिन एक बात मैं कह के बात समाप्त करूँगा, बिहार में जितने चेहरे दिख रहे हैं ना इस वक्त, सुशील मोदी से लेके रविशंकर प्रसाद से लेके और नए उसमें शहनवाज तक ले लीजिए, नंदकिशोर यादव तक, सब बीजेपी की तरफ से ले लीजिए, हम्म, ताराकांत झा और सब लोग, लालू यादव से लेके और आरजेडी के सारे लोग ले लीजिए और नीतीश बाबू की सेना ले लीजिए। पिछले 30-40 साल से यही लोग दंड बैठक कर रहे हैं ना शासन में। बिहार तरक्की क्यों नहीं कर पाया? सबको देख लिया, इसलिए अब कोई बात बचा ही नहीं जो ये कहे कि हम हमको मौका दो। सबको देख लिया। पिछले 40 साल से बता दीजिए इनके अलावा कोई बाहर का आदमी क्या रहा मुख्यमंत्री सरकार में? नहीं ना। तो जब आप ही रहे मेरे मालिक, तो विकास की गंगा जो अभी हमारा मित्र विमल कह रहे थे कि गंगा बहादी भी कह रहे हैं, गंगा कहां है हम भी तो देखें भाई। नहीं, अब नहीं आ पाएँगे। वहां लोटा पानी नहीं मिल रहा, गंगा जल बता रहे गंगा बह गई। क्या बिहार हमने नहीं देखा क्या? या हमारे पास कोई नेत्र दोष है? आप लोग कुछ नई किस्म का चश्मा लगाते हैं। सारे मानकों पर आज भी बिहार सबसे कमजोर स्थिति में है, कागज में भी और जमीन पर भी। तब किसी को भरोसा हो जाए नहीं हो जाए, मुझे नहीं होता कि बिहार में ये जो लीडरशिप है, प्रेजेंट लीडरशिप, ये बिहार में कोई क्रांति कर देगी, मैं इस पर भरोसा नहीं कर सकता, क्योंकि सबको आजमाया जा चुका है, सबको। एक आदमी बता दीजिए जो कहे कि भाई मुझे नहीं आजमाया।
मिश्रा जी, सब आजमा लिए, भाजपा, आरजेडी, जेडीयू, सब। तो ना तो लालू जी के पास अब कहने को कुछ बचा कि एक मौका और दीजिए, अब की गंगा का पता ढूंढ लिया है, अब की गंगा ले आएँगे। ना नीतीश बाबू के पास बचा, ना कांग्रेस भाजपा के पास बचा, बस। ठीक। आम बिहार के आदमी से पूछिए तो वो पूछ कहता है कि अरे भैया अब रहे दे, अब सब देख ले, अब क्या हो, क्या 19-20 का फर्क। दावा इतना आप कर सकते हैं भाई ठीक है, अपराध के मामले में फर्क आया होगा। क्या विकास की चिड़िया तो अभी भी बिहार में चहचहाती नहीं दिखती, उससे ज्यादा पलायन माइग्रेशन कहीं है क्या? जिस बिहार ने हिंदुस्तान में इतने योग्यतम व्यक्तियों को दिया, उस बिहार में सबसे ज्यादा माइग्रेशन। और कैसा माइग्रेशन? मजदूर बना के भेज रहे बाहर आप। ये बिहार है। और नेता कह रहे हम लोगों को रात में नींद नहीं आती, हम लोग विकास की गंगा इतनी तेजी से बिहार में बहा रहे हैं। ये ठीक नहीं। सरकार किसी की बने, मुख्यमंत्री कोई रहे, इतना बड़ा विषय नहीं हो, होता किसी प्रदेश के भविष्य के इतिहास में। आम बिहारवासी के सपने साकार होने चाहिए। बिहार का मज, बिहार मजदूरों के लिए नहीं जाना जाए, वहाँ की धरती पर काम होना चाहिए, वहाँ का नौजवान वहीं रहे, सरसब्ज हो, फूले फले। हरियाणा में, पंजाब में फसल काटने के लिए बिहार का नौजवान जाता है, और भाजपा, कांग्रेस, सपा, बसपा वाले कह रहे अरे ये आरजेडी और जेडीयू वाले कह रहे हम तो गंगा बहा दिए थे बहुत साल पहले ही। विमल बाबू, तो ये नौजवान कौन लोग हैं जो फसल काटने के लिए पंजाब और हरियाणा जाते हैं? इनको गंगा का पता नहीं दिया आप लोगों ने कि यहां नहा लो, नहाओ भाई। बिहार के राजनेताओं को ईमानदार होना होगा जनता के लिए। और मैं तो बिहार के नौजवान लोगों से कहूँगा, वो जयप्रकाश की भूमि है, राजेंद्र बाबू की भूमि है, अपने में चेतना पैदा करिए। अवाम का नियंत्रण होना चाहिए राजनीतिक दलों पर, राजनीतिक दलों का नियंत्रण अवाम पर नहीं होना चाहिए। जिस दिन बिहार में ये स्थिति पैदा हो जाएगी उस दिन से विकास का रास्ता बिहार में दिखाई देगा खुलता हुआ। उससे पहले मुझे भरोसा नहीं। जाति, पंथ, मत, मजहब से ऊपर उठकर अगर बिहार वोट नहीं करेगा तो ऐसे ही लोग आएँगे, सपने बेचेंगे और सपने बेचकर चले जाएँगे, बिहार वही की वहीं खड़ा रहेगा।